Hello friends, welcome to Only IAS Foundation. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं, लास्ट हमारा चैप्टर होगा politics in India since independence का, जिसमें कि हम बात करेंगे recent developments in Indian politics, भारतीय राजनीति में क्या बदलाव हुए। तो इसमें अब तक हम बात कर चुके हैं इंदिरा गांधी की जो हत्या हुई थी उसके बाद किस तरीके से कांग्रेस को एक बार और जो है वह भारी समर्थन मिला, एक सिंपैथी मिली, राजीव गांधी जो है वह नेक्स्ट पीएम बनते हैं। तो 1990 का जो डिकेड्स था उसके आसपास किस तरह से राजनीतिक घटनाएं जो है वह बदली और बेसिकली इस दौरान ऐसे कौन से बदलाव हम देखते हैं या ऐसे कौन से पॉलिटिकल इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हम देखते हैं जिनका असर कई दशकों तक राजनीति पे बना रहा, भारतीय राजनीति पे बना रहा, किस तरीके से जो पॉलिटिकल पार्टीज और बाकी सारी चीजें हैं वो चेंजेस हुए, उसकी हम बात करते हैं रिसेंट डेवलपमेंट में। देखो अब तक हम क्या क्या पढ़ चुके हैं, चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग, है ना, कि आखिर नेशन बिल्डिंग जिस वक्त हमने स्टार्ट किया है 1947 के बाद किस तरीके से क्या क्या चैलेंजेस थे, कैसे हम उससे ओवरकम हुए। Then हमने वन पार्टी डोमिनेंस भी देखा, politic of plan development, India external relation, challenges and restoration of Congress system, ठीक है, crisis of democratic order, regional aspirations, और लास्ट हमारा है recent development in Indian politics. क्या आखिर किस तरीके से जो राजनीति है वह अब बदल रही थी, और इसकी बात शुरू होगी चैप्टर नंबर 2 से। चैप्टर नंबर 2 में हम बात कर चुके हैं कि शुरुआत के जो तीन हम चुनाव की बात करें कि कोई और ऐसी पार्टी नहीं थी कांग्रेस के अलावा जिसका पूरे देश में एक तरह से पूरा पार्टी सिस्टम हो, सारा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है वह बहुत स्ट्रांगली बिल्ड हो, वो केवल और केवल कांग्रेस था, उसके साथ में कोई नहीं था। ठीक है, मतलब उसके समकक्ष जो है वह कोई नहीं था, इकलौता और अव्वल दर्जा जो है वह कांग्रेस का था। अब लेकिन कैसे जब डिक्लाइन हुई और भी मल्टी पार्टी सिस्टम जो है वह शुरू हो रहा है, मतलब और भी जो पार्टीज हैं अब वह आने लगती हैं, कैसे धीरे धीरे जो कांग्रेस है, कांग्रेस में ही स्प्लिट हो चुका था, ठीक है, ओल्ड और न्यू कांग्रेस। फिर इंदिरा गांधी के द्वारा, जो इंदिरा गांधी के नेतृत्व में हम देखते हैं कि फिर से एक बार जो है कांग्रेस ने रेस्टोरेशन किया, फिर से रीस्टेब्लिश किया खुद को, और किस तरीके से आगे जो चैलेंजेस है वह मिलेंगे। तो ये फ्रेंड्स आप सभी के लिए Telegram का बारकोड है, इसको स्कैन कर लीजिएगा या फिर सर्च कर सकते हैं मंजू PW UPSC वाला। इस पे आपको सारी वीडियोस, क्लासेस की इंफॉर्मेशंस और PDF मिल जाती हैं। तो बेसिकली ये जो आपका चैप्टर है इसमें हम इन मुद्दों पर बात करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि 1990 का जो दशक था, 1990 का है ना, ये जो दशक था इसकी क्या दशाएं थी, क्या इसमें जो घटनाक्रम है बेसिकली वह हो रहे थे, क्या क्या इसमें चेंजेस हो रहे थे, कॉन्टेक्स्ट आखिर क्या था 1990s का, उसको हम समझेंगे। Then next हम बात करेंगे एरा ऑफ कोalition की, गठबंधन का युग। हम देखेंगे कि 1989 के बाद से 2014 तक, जब तक जो बीजेपी है वह पूर्ण बहुमत में नहीं आ जाती, इस दौरान कोई भी एक ऐसी पार्टी नहीं थी जो कि फुल मेजोरिटी से लोकसभा में सीट हासिल कर सके। और यहाँ पर एक मल्टी पार्टी जो सिस्टम है वह बन जाता है कि एक साथ जो है वह एक से ज्यादा जो पार्टी है वह मिलकर मेजोरिटी गेन करके जो सरकार है वह बना रही थी। अच्छा देखो कि जब हम मल्टी पार्टी सिस्टम की बात करते हैं, फिर कोलिशन गवर्नमेंट की बात करते हैं, उसका एक ड्रॉबैक हमारे सामने आता है कि एक तरह से जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, राजनीतिक अस्थिरता हो जाती है कि क्या पता कब कौन अपना समर्थन वापस खींच ले, सरकार गिर जाए। तो यहां पर हम गठबंधन के इस युग की बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे कि एक देखो इस दौरान क्या था कि इस पूरी राजनीति में ऐसा नहीं होता कि इस दशक यही मुद्दा चल रहा है, और यहाँ पर क्या था कि इस दौरान political rise of other backward classes, जो अन्य पिछड़ा वर्ग है ना, इसका राजनीतिक उदय। और राजनीति में हम देखेंगे कि जब जनता पार्टी की सरकार आती है उसके द्वारा इसको लेकर काफ़ी जो राजनीति है वह की जाती है और इसको लेकर ही वह इस मुद्दे को लेकर ही सरकार बना डालते हैं, किस तरीके से उन्हें समर्थन मिलता है। तो यहाँ पर अन्य पिछड़ा वर्ग का जो एक राजनीतिक उदय था और ये जो मांग थी कई दशकों तक बनी रही, ठीक है, कई दशकों तक हम देखेंगे ये जो मुद्दा है बेसिकली वह छाया रहा। तो क्या होता है कि 10-15 साल की अगर आप राजनीति देखेंगे तो उस राजनीति में क्या होता है कि कुछ ऐसी घटनाएं होंगी जो छाई रहेंगी, है ना, कुछ ऐसी घटना, मतलब एक दौर होता है ना कि अरे अब जो सरकार है वह इस तरीके से काम कर रही है, इन मुद्दों को लेकर जो है वह ज्यादा उठा रही है कदम, है ना, इस तरीके से। जैसे कि अगर आप 2015-18 के बाद से अभी ये जो आप देखेंगे कुछ 8-10 सालों की अगर आप बात कर लें, तब हो सकता है कि आपको ये जो दौर है कुछ अलग दिखाई देता हो बाकी दौर से, है ना, बाकी पॉलिटिकल जो एरा थे। तो यहाँ पर क्या है कि हो सकता है कुछ कुछ जो चेंजेस हैं वो कुछ घटनाओं के कारण होते हैं कि वो हम ये कह सकते हैं कि भाई इस दौर में जो है वह भारत एक तरह से कैसा खुद को रिप्रेजेंट किया एक तो विश्व वर्ल्ड लेवल पर, है ना, तो बहुत तरीके से इसकी जो चर्चाएं हैं वह हो सकती हैं। तो कैसे चेंजेस हैं उसकी हम बात करेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि एक ऐसा दौर था जब कम्युनलिज्म, सेकुलरिज्म एंड डेमोक्रेसी, है ना, कि किस तरीके से हमारा जो नेशनलिज्म है और जो सेकुलरिज्म है, कैसे आखिर हम इस चीज़ को बैलेंस करेंगे। और जो एक हम कम्युनलिज्म की बात करेंगे, चाहे हम गुजरात राइट की बात कर लें 2002 में, इस तरह के जो मुद्दे हैं वह राजनीति में छाए रहे, ठीक है। तो यहाँ पर एक जो बहस है, एक जो बहुत इंटेंस जो डिबेट है वह स्टार्ट हो गई कि इंडिया में जो है वह एक नेशनलिज्म, सेकुलरिज्म, डेमोक्रेसी किस चीज़ को आखिर प्रायोरिटाइज किया जाएगा। तो उसकी जो एक डिबेट है वह बड़ी ही इंटेंस हो गई। एंड लास्ट हम देखेंगे कि बेसिकली इस दौरान जितनी भी सरकारें आई 1989 से लेकर 14 तक की अगर हम बात करेंगे 2014 लगभग 11 सरकारें आई और उन 11 सरकारों का जो एक कंसेंसस है वह कुछ बातों पर तो था ही कम से कम। Emergence of a new consensus, जैसे कि हम आफ्टर 91 की बात करते हैं कि नए न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो है वह आपने अपनाए।
नए आर्थिक सुधार नीतियां, और वो जो है एक बड़ा ही ड्रास्टिक जो चेंज है वह इकोनॉमिक उसमें देखा जाता है कि सभी उसकी आलोचना भी कर रहे हैं, सभी उसको जो है क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं न्यू पॉलिसीज को, लेकिन सभी गवर्नमेंट ने उस पर जो सहमति है वह मानी। सभी गवर्नमेंट का जो कंसेंसस है, हम कह रहे हैं 11 जो सरकारें आती हैं, हम 2014 तक की बात करेंगे तो यहाँ पर इन सभी सरकारों में कंसेंसस रहा कि हम इस तरह का जो ये है ये सहमति है हमारी, ठीक है। ये पूरा आपका चैप्टर होगा। चलो शुरू करते हैं context of 1990s। Context of 1990s। उसके पहले इन this chapter क्या पढ़ने वाले हैं? So last chapter we take a synoptic view of the last two decade of our politics in India, ठीक है। And these development are complex for various kind of factor come together and produce. अच्छा ये बच्चों यहाँ पर हम देखेंगे कि बेसिकली जो लास्ट जो दो दशक हम देखते हैं, ठीक है, पिछले दो दशक में राजनीति ने क्या स्वरूप लिया और इसमें जो कुछ ऐसे कारक थे जिनके साथ अप्रत्याशित जो परिणाम है, ठीक है, वो हमारे सामने आते हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे कि बहुत डिफिकल्ट था इनको समझना। These development are also controversial for these involve deep conflict, we are still too close to the event. So yet we ask some questions central to the political change in this period. So we are implications of the rise of coalition politics for our democracy and what is mandalization, मंडलीकरण क्या है, मंडलाइजेशन क्या है, in which ways will it change the nature of political representation, कि आखिर इसने जो है हमारे राजनीतिक जो प्रतिनिधित्व है उसको कैसे चेंज किया है ना, और जो ये कोलिशन गवर्नमेंट था इसने हमारी डेमोक्रेसी पर क्या इम्पैक्ट डाला, क्या इम्पैक्ट डाला। एक इम्पैक्ट तो आप ये देख सकते हैं कि लोकतंत्र में बहुत ज़रूरी हो सकता है नेगेटिव अगर हम देखें, सरकारें स्थिर रह के काम करें, है ना, लेकिन जल्दी जल्दी सरकारों का बदलना, इसका मतलब योजनाओं पे ठीक तरीके से काम ना होना, है ना। तो यहाँ पर बहुत सारी अस्थिरता ऐसी हो जाती है कि डेवलपमेंट और बाकी जो काम है वह रुक जाते हैं, केवल पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स होती रहती है। So what is the legacy of the Ram Janmabhoomi movement and the Ayodhya demolition for the nature of political mobilization? Ram Janmabhoomi का मुद्दा, ये मुद्दा जो है वह कैसे उठा? बाबरी मस्जिद जो है, ठीक है, बाबरी मस्जिद को गिरा दिया गया, विध्वंस कर दिया गया, तो आखिर ये इसने क्या अपनी लेगेसी छोड़ी? And last, what does the rise of a new policy consensus do to the nature of political choices? कि यहाँ पर क्या हुआ कि जो भी नीतिगत मामले थे कि कम से कम इस तरह की जो पॉलिसीज है उस पर हमने एक सहमति, एक कंसेंसस जो है वह बना लिया, तो किस तरीके से हमारे पास और राजनीतिक विकल्प हो सकते थे, इन सभी की हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए, सो फर्स्ट हम देखेंगे context of the 1990s, context of the 1990s, ठीक है।
So we have read in the last chapter that Rajiv Gandhi became the PM after the assassination of Indira ji, है ना। इंदिरा गांधी की अगर हम बात करें, जैसे कि हमने बात की थी, सिख दंगे हुए थे, उनके जो बॉडीगार्ड जो थे, है ना, उनके द्वारा ही उनकी जो हत्या है गोली मारकर वह कर दी गई थी। और उसके पीछे रीजन क्या था? Blue star operation. Blue star operation उसके पीछे रीजन था कि जिससे गोल्डन टेम्पल जो ब्लू स्टार ऑपरेशन के द्वारा की जो परमिशन है वह इंदिरा गांधी ने दी थी, और उससे जो गोल्डन टेम्पल है उसको बेसिकली टूट फूट उसमें हो गई थी, जिससे सिख सेंटिमेंट्स जो है वो बेसिकली डिस्टर्ब हो गए थे। और उसके बाद जो सिख बॉडीगार्ड था उनके द्वारा गोली मार के इंदिरा गांधी की हत्या कर दी और उसके बाद सिख दंगे हुए, है ना। तो यहाँ पर इंदिरा गांधी के बाद जो पीएम पद ऑफर हुआ या जो पीएम बनाया गया, Rajiv Gandhi, and he led the Congress to a massive victory in the Lok Sabha elections and immediately thereafter in 1984। ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे कि इसके बाद जो चुनाव हुए उसमें एक भारी विजय जो है वह किन्हें मिलती है? राजीव गांधी को मिलती है। ठीक है, आगे हम देखेंगे कि 1980 का जो डिकेड था बेसिकली इसमें 5 ऐसे इंपॉर्टेंट जो चेंजेस है वह आते हैं जिसने पूरी भारतीय राजनीति को प्रभावित किया। ठीक है, 5 डेवलपमेंट्स हम यहाँ पर देखते हैं बच्चों, जिन 5 डेवलपमेंट्स ने क्या किया कि बेसिकली एक लॉन्ग लास्टिंग इंपैक्ट छोड़ा इन our politics, इस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहला जो डेवलपमेंट था, ये डेवलपमेंट जानते हो क्या है? 1984 का इलेक्शन, 5 डेवलपमेंट्स कॉन्टेक्स्ट ऑफ 1990s, ठीक है, और इसमें हम 5 मेजर डेवलपमेंट की बात करेंगे जिन डेवलपमेंट ने भारतीय राजनीति पर काफी जो प्रभाव है वह छोड़ा। ठीक है, तो फर्स्ट देखो क्या था कि 1984 के बाद जो लोकसभा के इलेक्शन हुए वो थे 1989। ठीक है, 1984 के इलेक्शंस में अगर हम बात करेंगे तो इन इलेक्शंस में, ये दोनों हम लोकसभा के इलेक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है, लोकसभा इलेक्शंस, लोकसभा इलेक्शन। और देखो 1984 का जो इलेक्शन था इसमें कांग्रेस को 415 जो सीट है वह मिली थी। ठीक है, और जब हम 1989 की बात करेंगे तो इसमें 197 सीट मिली थी, 197 सीट मिली थी। ठीक है, तो ये डेवलपमेंट ये कहता था कि अब जो काइंड ऑफ कांग्रेस सिस्टम था उसका दी एंड हो गया है। तो पहला यहाँ पर क्या था, फर्स्ट अगर हम यहाँ पे डेवलपमेंट की बात करें कि जो कांग्रेस सिस्टम है वह 1989 में डी एंड हो गया। 1989 में जिसे कांग्रेस प्रणाली कहा जाता था उसका फाइनली कांग्रेस सिस्टम का दी एंड हो गया। ये फर्स्ट डेवलपमेंट था, ठीक है। आइए सेकंड डेवलपमेंट की बात करते हैं। सेकंड डेवलपमेंट इसमें क्या था? फर्स्ट क्या हो गया कि 1984 में जहां कांग्रेस को 415 सीट मिली, वही 1989 में 197, ठीक है। So rise of Mandal issue, इसका सेकंड डेवलपमेंट था जो इस पॉलिटिक्स को काफी इंप्लीमेंट चेंज करता है। सो ये क्या था? Rise of Mandal issue, rise of Mandal issue, ठीक है, राइज ऑफ मंडल इशू 1990। अब देखो यहां पर क्या होता है कि जो गवर्नमेंट आती है ना 1990 में, नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट, नेशनल राष्ट्रीय मोर्चे की जो सरकार आती है, नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट, ठीक है, इसके द्वारा हम देखेंगे कि जो मंडल इशू की जो रिकमेंडेशंस थी, इन रिकमेंडेशंस को इम्प्लीमेंट करने की जो बात है वही कही जाती है। और जो मंडल इशू था ये किससे रिलेटेड था? ओबीसी रिजर्वेशन से रिलेटेड था, ओबीसी रिजर्वेशन से रिलेटेड था, ठीक है, 27%। समझेंगे आगे हम मंडल इशू को, अभी फिलहाल इतना ही। तीसरा इसमें जो डेवलपमेंट था ये था इकोनॉमिक पॉलिसी, ठीक है। तीसरा इसमें क्या था डेवलपमेंट? इकोनॉमिक पॉलिसी, नए आर्थिक सुधार जो 1991 में हुए थे, ठीक है। तो ये जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी थी, ठीक है, बेसिकली हम देखेंगे कि इसमें इकोनॉमिक पॉलिसी में बहुत ही जो ड्रास्टिक या फिर रेडिकल चेंजेस की हम बात करेंगे, बहुत ही रेडिकल चेंजेस थे। और इन रेडिकल चेंजेस को का क्रिटिसाइज सभी ने किया, लेकिन उसके बाद various government that came to the power in this period have continue and follow, है ना। तो यहाँ पर जो भी गवर्नमेंट आ रही थी उन गवर्नमेंट ने क्या किया, इन पीरियड्स में इसे फॉलो किया, आप मतलब क्रिटिसाइज के बावजूद, जो क्रिटिसिज्म के बावजूद फॉलो किया। चौथा जो इसमें डेवलपमेंट था वह था बाबरी मस्जिद का ढह जाना, है ना। चौथा इसमें डेवलपमेंट क्या था? इकोनॉमिक पॉलिसी थर्ड, और फोर्थ था डिमोलिशन बाबरी मस्जिद, डिमोलिशन बाबरी मस्जिद। और बाबरी मस्जिद जो दिसंबर 1992 में इसको गिरा दिया गया, है ना। और यहाँ से क्या हुआ कि इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में एक इंटेंसिफाई जो डिबेट है वह शुरू हो गई। Intensify debate about the nature of about the nature of Indian nationalism and secularism, about the nature of Indian nationalism and secularism. धर्मनिरपेक्षता और राष्ट्रवाद पर एक जो बहस है वह बहुत तेज शुरू हो गई। एंड फिफ्थ एंड लास्ट जो डेवलपमेंट था इसमें, फिफ्थ एंड लास्ट डेवलपमेंट, ठीक है, फिफ्थ एंड लास्ट डेवलपमेंट था असैसिनेशन ऑफ राजीव गांधी। और इसके बाद पीवी नरसिम्हा राव की जो सरकार है वह बनती है, असैसिनेशन ऑफ राजीव गांधी। इसको आप थोड़ा सा गूगल यूट्यूब पर देख लेंगे कि ये आखिर क्या था। इस तरह की घटनाएं जाननी तो चाहिए ही आखिर, है ना। सो मई 1991 में जब लिट्टे संगठन के द्वारा राजीव गांधी की हत्या कर दी गई और उसके बाद हम देखेंगे कि कैसे जो पीवी नरसिम्हा राव की सरकार है इसके बाद आती है। तो यहाँ पर ये पांच ऐसे बड़े बदलाव थे, ठीक है, पांच ऐसे बड़े बदलाव थे बेसिकली जिन्होंने इस वक्त की राजनीति को काफ़ी प्रभावित किया। क्लियर है? शुरुआत कहाँ से होती है? लोकसभा के इलेक्शन से। 1984 1989 कांग्रेस प्रणाली का the end, the next rise of national level पर जो एक मंडल इशू या मंडलाइजेशन, मंडलीकरण जो है वह छाया हुआ था, इसका मुद्दा ये ओबीसी रिजर्वेशन से संबंधित था। इकोनॉमिक पॉलिसी, नए आर्थिक सुधारों का लागू होना की बहुत आलोचनाओं के बावजूद इन this period जो भी गवर्नमेंट आती है उन सभी ने इसको फॉलो किया। एंड then next हमने देखा डिमोलिशन ऑफ बाबरी मस्जिद, और जब बाबरी मस्जिद को ढा दिया गया उसके बाद एक इंटेंसिफाई जो डिबेट है वह शुरू हो जाती है कि क्या भारत में राष्ट्रवाद और धर्मनिरपेक्षता के आखिर क्या मीनिंग्स है। And last assassination of Rajiv Gandhi, ठीक है, तो ये इसके कॉन्टेक्स्ट थे। नेक्स्ट हम बात करेंगे गठबंधन का दौर, कोलिशन का दौर, ठीक है, एरा ऑफ कोलिशन मतलब गठबंधन की राजनीति, गठबंधन। सो बेसिकली कोलिशन गवर्नमेंट का मतलब क्या होगा? अगर हम कोलिशन की बात करें, एरा ऑफ जो कोलिशन गवर्नमेंट है ये कैसे स्टार्ट होता है, तो हम देखेंगे कि इस दौरान कोई भी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी जिसे कि सिंगल मतलब केवल उसी पार्टी को मेजोरिटी मिल जाए। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि सब जो एक या एक से ज़्यादा जो पार्टीज़ है वह आपस में मिलकर एक दूसरे को समर्थन देकर, मेजोरिटी देकर बेसिकली क्या कर रही थी, सरकारें जो है वह बना रही थी। तो a government formed by two or more political party, a government formed by two or more political party ठीक है, इसे हम क्या कहेंगे? कोलिशन गवर्नमेंट कहेंगे। इसे क्या कहेंगे? कोलिशन गवर्नमेंट। इसे हम कोलिशन गवर्नमेंट कहेंगे, गठबंधन की सरकार। जब एक या एक से ज़्यादा जो पार्टी है, दो या दो से ज़्यादा जो पार्टी है, वह मिलाकर जो है वह आपस में मिलकर जो है वह सरकार बनाए। ठीक है, तो हम देखेंगे कि 1989 का जो इलेक्शन था इसमें कांग्रेस जो है वह हार तो जाती है, लेकिन फिर भी कांग्रेस एक सबसे बड़ी पार्टी बनी रही, उसका कोई दूसरा ऐसा ऑप्शन जो है वह तैयार नहीं हो पाया। So defeat the Congress but did not result in the की majority for any other one party. तो ऐसी कोई और एक पार्टी नहीं थी जिसे कि कंप्लीटली जो है वह इसके रिप्लेसमेंट के रूप में देखा जाए। So election in India 1989 led to defeat of the Congress party but did not result in a majority, but did not result in a majority for any other party. So the Congress was the largest party in the Lok Sabha, लेकिन फिर भी हम देखेंगे कि कांग्रेस ने ऑपोजिशन में बैठने का जो है वह डिसाइड किया है ना, it decided to sit in the opposition. And हम देखेंगे कि नेशनल फ्रंट जो है, नेशनल फ्रंट जो कि अलायंस था Janata Dal and some other regional parties का, इसके द्वारा जो सरकार का फॉर्मेशन है वह किया जाता है, सरकार बनाई जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि अब इसके बाद किसकी सरकार आती है। इसके बाद जो सरकार आई नेशनल फ्रंट, ठीक है, नेशनल फ्रंट राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार आती है जो कि जनता दल और बाकी अदर रीजनल जो पार्टीज है इनसे मिलकर बना था। तो बेसिकली ये जो सपोर्ट है बड़ा ही ज़्यादा हम देखते जाएंगे कि आगे किस तरीके से जो है एक ड्रामेटिकल डेफिनेटली होता जाता है। ठीक है, और यहाँ पर क्या होता है कि मान लीजिए एक कोलिशन गवर्नमेंट का जो मैंने आपको लास्ट में बताया कि एक नेगेटिव इसका एस्पेक्ट ये होता है कि अगर किसी भी एक दल ने टू और मोर पॉलिटिकल पार्टी मिलकर गवर्नमेंट को फॉर्म कर रही है, किसी ने भी अपना समर्थन वापस खींच लिया, धड़ाम से जो सरकार है वह गिर जाएगी। तो इसका एक सबसे बड़ा जो हम कह सकते हैं कि नेगेटिव जो सेंस होता है, अस्थिर सरकार हो जाती है, है ना। सो देखो इसके दो दौर थे, एक तो जो कांग्रेस है वह डिक्लाइन हो गई और अब यहाँ से जो अलायंस पॉलिटिक्स है वह शुरू हो गई। ठीक है, अलायंस पॉलिटिक्स जो है वह शुरू हो गई। तो देखो पहले तो हम बात करेंगे कि जब जो कांग्रेस जो है during late 16 the dominance of Congress party was challenged, but the Congress under the leadership of Indira Gandhi, chapter number 5 में हमने देखा था ना कि इंदिरा गांधी के द्वारा किस तरीके से गरीबी हटाओ जो नारा था उसके द्वारा कैसे उन्होंने फिर से जो कांग्रेस है उसको रीएस्टैब्लिश किया। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इन्होंने रीएस्टैब्लिश किया प्री डोमिनेंट पोजीशन पर। And after election 1989 political development in India initiate an era of coalition government and at the centre in which regional party play a crucial role in forming ruling अलायंस। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे बच्चों कि बेसिकली एक एरा ऑफ हम इसे मल्टी पार्टी सिस्टम जो है वह कह सकते हैं। साथ ही 1989 से लेकर, ठीक है, 1989 से लेके 2014 तक, 1989 से लेके 2014 तक ऐसी कोई भी सरकार नहीं थी, ऐसी कोई भी no single party secure a clear majority, no single party, ठीक है, क्लियर मेजोरिटी की हम बात करें तो कोई नहीं आती जब तक कि 2014 में जो बीजेपी है वो पूर्ण बहुमत से नहीं आ जाती। ठीक है, तब तक ऐसी कोई पार्टी जो है वो 2014 तक नहीं रहती है। तो ये बेसिकली एक जो दौर था डिक्लाइनिंग ऑफ कांग्रेस। अब alliance politics, election in 1989 led to new development in Indian politics and era of coalition government. Regional party play a important role in unite front government that came the power. ठीक है, UFG, तो यूनाइटेड फ्रंट गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो ये पावर में आती है 1996 रीजनल पार्टीज के साथ, and the BJP continue to consolidated position in election of 1991 and 1996। तो पता है बीजेपी ने क्या किया कि 91 से लेकर 96 तक इसने खुद को मजबूत बनाने का ये जो काम है वह करती रही। तो बीजेपी बेसिकली इस वक्त क्या कर रही थी, इस दौरान 1990 के बाद से स्पेशली उसने कुछ ऐसे मुद्दे उठाए और उसके बाद से उसने अपनी जो पोजीशन है वह लगातार मजबूत करती रही। ठीक है, क्लियर है। सो अपने चुनाव में स्थिति 91 से 96 तक मजबूत की और आगे हम देखेंगे कि फिर 96 के इलेक्शन में वह सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है, largest party in the 1996 election and was invited to form government. ठीक है, 1996 याद रखना, सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है। और उसके बाद एक जो गठबंधन बना जिसे कि राजग कहा जाता है, एनडीए, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। ठीक है, तो इसके बाद जो कोalition गवर्नमेंट है वह आती है। ठीक है, फिर से एक गठबंधन की सरकार 1996 में एनडीए की जो सरकार है वह आती है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। आ गए हम 1996 तक आ गए। ठीक है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस जो है वह आ गई सत्ता में। सो 1998 मई में से लेकर 1990 जून और 1999 उसमें दोबारा में सत्ता में आती है। और जब दोनों ही इसकी जो समय था उसमें अटल बिहारी वाजपेयी जो है वह पीएम रहे। ठीक है, आओ पीएम की लिस्ट थोड़ा सा हम देखते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट 1989 के बाद से शुरू करें, वीपी सिंह है ना, वीपी सिंह, चंद्रशेखर, पीवी नरसिम्हा राव, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी, देवगौड़ा, एसडी देवगौड़ा, गुजराल, एबी वाजपेयी, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी, मनमोहन सिंह एंड 2014 के बाद से नरेंद्र मोदी। तो यहाँ पर ये जो पीएम है वह 1989 के रहे दोबारा। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट हम देखेंगे कि आखिर इस दौरान एक बहुत जो मुद्दा है वह छाया रहा, जिसे कि हम अदर बैकवर्ड क्लासेस जो है वह कहा जाता है। अदर बैकवर्ड क्लासेस का जो मुद्दा है ये काफी इस समय छाया रहा। Well, long-term development in this period was the rise of other backward classes at a political force. You have already come across the term of OBC, other backward classes, है ना? So administrative category, it referred the administrative category other backward classes, ठीक है, OBC. So these are community then SC ST who suffer from educational and social backwardness. तो यहाँ पर हम देखेंगे बच्चों कि अभी तक केवल SC ST को ही जो है वह शैक्षणिक और सामाजिक आधार पर बेसिकली एक जो रिजर्वेशन है वह सब दिया जा रहा था, क्योंकि इनकी स्थिति अच्छी नहीं थी। बट SC ST के अलावा भी कुछ ऐसी कास्ट, कुछ ऐसी कम्युनिटीज थी जिन्हें कि OBC में लिस्टेड कर दिया गया था, अदर बैकवर्ड क्लासेस, जिन्हें कि एजुकेशन में and public services and employment में जो है एक रिजर्वेशन की बात की गई ताकि इन्हें भी हम आगे ला सके। So these are also referred to a backward classes. We have already noted in this chapter 6 that the support of the Congress among many sections of the backward classes had declined, and this created a space for non-Congress party and that drew more support for this community. तो यहाँ पर क्या हुआ कि बेसिकली जो जनता पार्टी की गवर्नमेंट की जब बनती है नेशनल लेवल पर, तब इसके द्वारा क्या किया जाता है, जनता पार्टी की गवर्नमेंट ने बेसिकली ओबीसी सेक्शन के लिए जो रिजर्वेशन का मुद्दा है इसको बहुत हाई किया, इस मुद्दे को जो है बहुत ज़्यादा प्रमोट किया, इस मुद्दे को बहुत ज़्यादा उठाया और एक कमीशन भी बनाया गया जिसे कि मंडल कमीशन कहा गया, ठीक है, जिसे कि क्या कहा गया, मंडल कमीशन। अब देखो मंडल कमीशन इसलिए कहा गया क्योंकि इसके जो चेयरपर्सन थे उनका नाम था बीपी मंडल, बीपी मंडल। तो इसका बेसिकली एक जो पॉपुलर नेम था, popular known as Mandal commission, ठीक है। और बेसिकली ये सेटअप इसलिए किया गया था ताकि इन्वेस्टिगेट किया जाए extent of education and social backwardness among various sections of the Indian society, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि जो बैकवर्ड क्लासेस है उनकी बैकवर्डनेस को, उनके एजुकेशन सोशल बैकवर्डनेस को जो है वह देखा जाए कि क्या उन्हें जो है बेसिकली उनके बेटरमेंट के जो प्रयास है वह सरकार कर सकती है। It was also expected to give it recommendations on the way in which this backwardness could be ended, and the commission gave it recommendations of 1980. 1980 में recommendations दे भी दी। याद रखना है इसकी recommendations में ये भी शामिल था कि जैसे कि लैंड रिफॉर्म से ये भी हमें करने चाहिए, और तब भी लैंड रिफॉर्म्स से, भूमि सुधार से जो है वह इस तरह की जो कास्ट है, इस तरह की जो बैकवर्ड क्लास कम्युनिटीज है उन्हें एक हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि बेसिकली कमीशन ने क्या रिकमेंड किया था कि जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, ठीक है, बैकवर्ड जो क्लासेस हैं तो इनको बेसिकली कास्ट हायरार्की में बात करें तो उनको लो जो है वह ट्रीट किया जाता है एंड साथ ही साथ लो प्रेजेंस है इनकी एजुकेशन इंस्टीट्यूट में and employment in public service, है ना। और अगर लो एजुकेशन है और साथ ही कास्ट हायरार्की में भी लो है, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट इन पब्लिक सर्विसेज में भी जो है इनकी वेरी लो प्रेजेंस है, तब क्या किया जाए, रिजर्वेशन दिया जाए। एंड 27% रिजर्वेशन की जो बात है एजुकेशन एंड पब्लिक सर्विसेज में ओबीसी कहा गया। तो बेसिकली इसे कहा गया मंडल आयोग, ठीक है। एंड मंडलाइजेशन मतलब इस मुद्दे को उठाना पॉलिटिक्स में। तो इस कह रहे हैं इस दौरान जो है ये जो पीरियड रहा है जो 2 डिकेड्स का, इसमें बड़ा जो मुद्दा है वह छाया रहा मंडलीकरण का, मंडलाइजेशन का, और वो मुद्दा यही था ओबीसी रिजर्वेशन का, कि SC ST के अलावा भी कुछ ऐसी कास्ट, कुछ ऐसी कम्युनिटीज थी जो कि सोशली एंड एजुकेशनली कैसी थी, बैकवर्ड थी, तो उनके बेटरमेंट के लिए, उनके वेलफेयर के लिए किस तरह के जो प्रयास है वह सरकार कर सके। तो देखो उसमें क्वेश्चन कुछ ऐसे आ सकते हैं कि आखिर मान लीजिए आपसे ये दौर पूछ ले कि ये जो पूरा एरा था, ये जो पूरा दौर था, इस दौर में कौन कौन से मुद्दे जो हैं वह छाए रहे, ठीक है। या फिर मान लीजिए कि 24 में ऐसा कोई क्वेश्चन आता है कि 2010 के बाद से जो है वह इन 15 ईयर में, 14 ईयर में कौन कौन से मुद्दे छाए रहे, या फिर 2 डिकेड्स की जो प्रवृत्तियां होती है ना कि भाई पॉलिटिकल रूप से क्या क्या चीज़ें जो है वह चल रही थी, मुख्य इश्यूज, ठीक है। So political rise of other backward classes. So when the support for Congress among many sections backward caste had decline. अच्छा ये तो हमारा हो गया, ठीक है। तो बेसिकली ये इम्प्लीमेंटेड कैसे हुआ, मंडल इम्प्लीमेंटेड किसने किया, तो हम देखेंगे कि यहाँ पर जो मंडल कमीशन का बेसिकली इन्वेस्टिगेट काम यही था कि एजुकेशन सोशल बैकवर्डनेस जो है वेरियस सेक्शंस की इंडियन सोसाइटी में उसको ठीक तरीके से देखे। और यहाँ पर जो नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट था इन अगस्त 1990, उसके द्वारा ये जो कमीशन की रिपोर्ट थी इनको रिकमेंडेड, इनको इम्प्लीमेंट किया था, ठीक है, जो भी रिकमेंडेशंस थी। अब नेक्स्ट देखो इस समय का एक और जो हम कह सकते हैं कि ट्रेंड चल रहा था पॉलिटिक्स में, और ये ट्रेंड था कम्युनलिज्म, सेकुलरिज्म एंड डेमोक्रेसी को। और इसमें जो दो इशू उठे थे बेसिकली, इसमें जो दो इश्यूज उठे थे, ठीक है, एक तो इसमें था अयोध्या डिस्प्यूट का, अयोध्या विवाद है ना, बाबरी मस्जिद का गिराया जाना, और गुजरात राइट्स। तो ये कुछ ऐसे मुद्दे थे जिन्होंने इस देश में बेसिकली ये एक डिबेट को फिर से ज़्यादा इंटेंसिफाई कर दिया कि आखिर नेशनलिज्म, सेकुलरिज्म, ये इंडियन डेमोक्रेसी में आखिर ये जो नेचर है वह क्या है। So the long-term development during this period was the rise of politics based on religious identity and leading to a debate about secularism and democracy. And we noted in chapter 6, that is the aftermath of the emergency, Bharatiya Jana Sangh had merged into the Janata Party. And after the fall of the Janata Party and its breakup, support the Jansangh form the Bharatiya Janata Party. तो आप देखेंगे कि बीजेपी जो है, है ना, बीजेपी जो है ये कहाँ से जड़े कहाँ पर है, भारतीय जनसंघ में है, है ना। और यहाँ पर भारतीय जनसंघ का मानना क्या है, भारतीय जनसंघ का मानना ये है कि देश में जो राष्ट्रवाद है, राष्ट्रवाद के नाम पर या इस देश के लिए हम सब जो एक हो सकते हैं, हमारा एक ही ट्रेडिशन हो, एक ही कल्चर हो, और वो कल्चर हो हिंदुइज्म, है ना। तो यहाँ से ये जो डिबेट है वह शुरू हो गई। So initially the BJP adopt a broader political platform than that of Jansangh. It embraced Gandhian socialism, है ना, and as its ideology, but did not get much success in the election held 1980 to 84. After 1986, party began to emphasize the Hindu nationalist element in this ideology, and the BJP pursued the political of Hindutva and adopted the strategy of mobilizing the Hindu. तो यहाँ पर हिंदुत्व एंड हिंदू नेशनलिस्ट एलिमेंट है ना, ये सारी जो चीजें हैं वह इस वक्त के दौर में चल रही थी। तो नेशनलिज्म को कैसे जोड़ा जा रहा था, हिंदुत्व से जोड़ा जा रहा था। अच्छा, हिंदूनेस की अगर हम बात करें, किसने दिया था ये, वीडी सावरकर के द्वारा ये जो टर्म है वह दिया गया था। एंड इसमें ये कहा जाता है as the basis of Indian, it basically mean that to be member of the Indian nation everyone must not only accept India as their fatherland. अच्छा देखो, यहाँ पर क्या होता है कि हम अपने देश को या तो इतना ज़्यादा हम अपने क्षेत्र के साथ एक लगाव रखते हैं, जिससे कि नेशनलिज्म कैसे आता है। नेशनलिज्म मतलब जैसे उसका एक ये भी एलिमेंट हो सकता है कि हम जिस जगह पर रहते हैं हम अपनी उस भूमि से बहुत प्यार करते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं भारत माता, है ना, कहीं पर फादरलैंड हो सकता है, कहीं पर ये मदरलैंड का जो कॉन्सेप्ट है वह हो सकता है। तो बेसिकली ये जो दौर था वह कम्युनलिज्म, सेकुलरिज्म, डेमोक्रेसी, इस तरह की डिबेट्स, और इसमें भी बेसिकली नेशनलिस्ट एंड सेकुलरिज्म। अगर यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि नेशनलिज्म मतलब हिंदुत्व, नेशनलिज्म मतलब हिंदू संस्कृति, तो अदर जो बाकी कम्युनिटीज़ हैं, बाकी जो रिलीजन है, उनका क्या? तो यहाँ पर एक डिबेट आ गई थी नेशनलिज्म एंड सेकुलरिज्म की, कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में तो हम सेकुलर स्टेट होने की बात कर रहे हैं, पर ये जो दौर है, अच्छा देखो, हिंदुत्व की राजनीति पहले भी जो हम देखेंगे कि भारतीय जनसंघ ने अडॉप्ट कर रखी, फिर जनता पार्टी आती, फिर इससे भारतीय जनता पार्टी आती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, चूंकि उस वक्त वो दौर नहीं था, इस वक्त जो दौर है, देखो कभी कभी क्या होता है कि पार्टियां कैसे जीत जाती हैं, उस दौरान वो हवा चल रही होती है, हवा इन सेंस कि वो मुद्दा काफ़ी चल रहा होता है, जैसे एक असंतोष चल रहा था भाई मंडलीकरण को लेके, अब वो जो कास्ट रिजर्वेशन को लेके मुद्दा चल रहा था, अब वहाँ पे एक वोटर बैंक जो है वो ऑलरेडी बैठा हुआ है, लोगों के मन में वो इशू है कि कैसे ये सॉल्व होगा, गवर्नमेंट वो सॉल्व कर दे, लोग खुश होकर उसको वोट दे देते हैं, या फिर गवर्नमेंट कुछ ऐसा काम कर दे, लोग उसे फिर पनिश करते हैं और वोटर जो है वोट नहीं देते। जैसे कि इंदिरा गांधी इतनी पॉपुलर थी, 71 में हम देखेंगे कि किस तरीके से जो है उन्होंने वापसी की थी, लेकिन फिर और उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। उसके बाद जैसे ही उन्होंने इमरजेंसी को इम्पोज किया और लोगों को लगा कि नहीं, सही आधार पर इमरजेंसी को इम्पोज नहीं किया गया, क्या किया, पनिश किया उन्हें।
डेमोक्रेसी में वोटर्स क्या करता है, पनिश कर देता है। और ऐसे में क्या हुआ कि उन्हें नेक्स्ट टाइम जो है उन्हें वोट नहीं मिल पाए, कांग्रेस हार गई, बहुत बुरी तरीके से हारी थी। 150 के आसपास, जो जहां उसको 350, 352 ऐसी सीट्स वो ले रहे थे लोकसभा में, फिर कितनी सीट मिली, 150 समथिंग। तो यहाँ पर क्या था कि अगर सरकार कुछ ऐसा काम करती है, लोगों को पसंद नहीं आता है, तो अब यहाँ पर मान लो कि अभी जो दौर चल रहा है हिंदुत्व, सेकुलरिज्म, नेशनलिज्म, इसका दौर चल रहा है, बीजेपी ने सपोर्ट किया, उस मुद्दे को लेकर आगे बढ़ा, बीजेपी का जो सपोर्ट था वो काफी बढ़ गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो चीजें हैं वह चल रही थी। और यहाँ पर देखो शाहबानो केस जो है वह इमर्ज हुआ इस दौरान। बाबरी मस्जिद 16th century की अगर हम बात करें तो Ayodhya and built by Mir Baqi, जो मुगल एम्परर में था, ठीक है, मुगल शासक में था, तो यहाँ पर मीर बाकी के द्वारा एक जो सिपाही था मीर बाकी, उसके द्वारा बनवाया गया था। तो यहाँ पर क्या किया गया था बच्चों बेसिकली कि यहाँ पे अयोध्या में क्या हुआ था, अच्छा शाहबानो का मामला पहले देख लो। 1985 में जो शाहबानो का मामला है वह आया, ठीक है। शाहबानो का मामला आया था जो गुजारा भत्ता रहता है ना उसको लेकर, जो एलिमनी होती है उसको लेकर, ठीक है। और इसमें हम देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है वह शाहबानो के पक्ष में फैसला सुनाया, क्योंकि मुस्लिम पर्सनल लॉ में जो है ऐसा कोई मेंशन नहीं है कि तलाक के बाद जो है वो गुजारा भत्ता दिया जाएगा या नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर शाहबानो के फेवर में जो फैसला है वह सुनाया था। लेकिन और फिर हम देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसको निरस्त किया और जो पार्लियामेंट थी, पार्लियामेंट एक एक्ट लेकर आ गई, ठीक है। और पार्लियामेंट क्या किया, एक एक्ट लेकर आ गई और उस एक्ट के द्वारा इस काम को किया जिसे कि अपीजमेंट की जो पॉलिसी है वह कहा गया। अपीजमेंट मतलब कि राजनीतिक स्वार्थ के लिए आपने किसी के अनुचित मांग को मान ली है ना। तो यहाँ पर इस तरीके से जो शाहबानो का केस था, एक बार आप देखिएगा इस केस को। इसके बाद देखो कि बाबरी मस्जिद का हो गया। So some Hindu believe that it was built after demolition of temple of Lord Rama, कि राम का जो टेम्पल है ना, राम जन्मभूमि थी, इस टेम्पल को यहाँ से तोड़कर इस टेम्पल के अवशेषों पर यहाँ पर ये जो बाबरी मस्जिद है इसको बनाया गया है। ये जो यहाँ पर है चल रहा था, ठीक है। तो बाबरी मस्जिद में हिंदू फैजाबाद जिला न्यायालय ने फेब 1998 में 1986 में एक फैसला दिया था कि यहाँ पर जो हिंदू है वह पूजा कर सकते थे क्योंकि उनकी आस्था जुड़ी हुई थी, है ना, जो पूजा है वह कर सकते थे। तो यहाँ पर 1940 में हम देखेंगे कि 1940 के आसपास ही बाबरी मस्जिद में जो ताला है वह लगा दिया था और इस वक्त जो ताला खुलने की बात है वह चलने लगी थी और ये जो मुद्दा है वह राजनीति में काफी गरमाया हुआ था, ठीक है। तो अयोध्या विवाद था, अयोध्या विवाद जो है इस समय एक पॉलिटिकल बहुत बड़ा जो है वह बना हुआ था मुद्दा, ठीक है। अब देखो ऐसे ही गुजरात राइट्स, जैसे तो गुजरात राइट्स वाला जो टॉपिक था हम देखें कि न्यू NCERTs में मिलता नहीं है, ठीक है, कुछ कुछ जो टॉपिक्स है वह हटा दिए गए हैं। तो यहाँ पे क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ कि जो गुजरात हिंसा हुई थी गोधरा कांड के नाम से भी आप इसे जानते हैं। और इसमें बेसिकली क्या हुआ था कि जो कार सेवक, देखो कार सेवक के लिए कहा जा रहा था कि अयोध्या में राम मंदिर बनाने के लिए जिन लोगों को बेसिकली ये कहा जा रहा था कि आप आइए और यहाँ पर श्रमदान कीजिए, है ना, तो उन्हें कार सेवक, तो गुजरात से ऐसे ही लोग आ रहे थे और एक बोगी जिसमें इसकी ऐसे कार सेवक थे, ठीक है, हिंदू थे, बोगी में आग लग गई और ये संदेह उठा कि मुस्लिमों ने लगाया है और ऐसे में गुजरात राइट्स जो है वह हो गए। लगभग 2 मंथ्स चली थी और लगभग 1100 से ज़्यादा जो व्यक्ति हैं वे इसमें मारे गए थे, ठीक है। कहा जाता है कि जो भी इस तरह के सांप्रदायिक दंगे, कम्युनलिज्म, जो कम्युनल राइट्स होते हैं, इन राइट्स में ह्यूमन राइट्स की कई रिपोर्ट्स कहती है कि जो बेसिकली रिलीजन के बेस पर, ठीक है, जो अल्पसंख्यक है, जो माइनॉरिटी में है, उनकी जो किलिंग्स है वह ज़्यादा होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारे मुद्दे इस राजनीति में चल रहे थे। अब लास्ट देखो कि इस वक्त क्या हुआ, एक जो पॉलिटिकल कंसेशन हमने देखा, कंसेंसस जो है वह बना हुआ था कि आखिर सभी जो गवर्नमेंट आएंगी, ठीक है, इसके बाद जो गवर्नमेंट आई उन्होंने एक आम सहमति जो है वह लगभग बन गई थी। जैसे कि हमने पहला जो देखा था इकोनॉमिक पॉलिसी, है ना, while many group are oppose the new economic policy, most political party are in support of the new economic policy. Most party believe that this policy would lead the country prosperity and the status of economic power in the world. तो कुछ लोगों ने जहां इसको काफ़ी अपोज किया कि नहीं, ये जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी है ये सही नहीं है, है ना, तो यहाँ पर कुछ लोगों के ये मानना है कि अगर हमें एक तरह से आर्थिक शक्ति बनना है, वर्ल्ड लेवल पर दिखाई देना है, तो हमें आर्थिक सुधार जो है वह करने होंगे, है ना। जैसे कि नए आर्थिक सुधार क्या थे, आप इकोनॉमी अगर कोई स्टूडेंट होगा या फिर आप वैसे भी इकोनॉमी में पढ़ते हो इसको, है ना, ऑप्शनल में तो पढ़ते ही पढ़ते होंगे, या फिर अगर आपका बैकग्राउंड रहा होगा कॉलेज में तब भी आपने इसको पढ़ा होगा कहीं ना कहीं कि ये नए आर्थिक सुधार क्या थे कि इसमें जो है बेसिकली हमने क्या किया था, एलपीजी की नीति अपनाई थी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, है ना। लिबरलाइजेशन का मतलब क्या था कि हमने कुछ नियमों में ढील जो है वह दे दी थी। जैसे कि मान लो कि पहले अगर 50 ऐसे इंडस्ट्रीज थे जिनको शुरू करने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती थी, बाद में इनकी जो नंबर ऑफ इंडस्ट्रीज इनके लिए लाइसेंस चाहिए होता था अनिवार्य रूप से, उनकी संख्या कम कर दी गई, है ना। प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण कर देना, ठीक है। ग्लोबलाइजेशन, एक ग्लोबलाइजेशन को आसान टर्म में हम ये समझ सकते हैं कि अपने देश की अर्थव्यवस्था को किसी कंट्री के जो पूरा सिस्टम है उसको बाकी कंट्रीज, बाकी अर्थव्यवस्थाओं से जोड़ देना, तो यहाँ पर एक ग्लोबलाइजेशन, तो इस तरीके के आर्थिक सुधार जो है वह किए गए। अब देखो दूसरा जो एक एक्सेप्टेंस बन गया था political and social claim of the backward classes caste. So political party have recognise the social and political claim of the backward classes need to be accepted. तो सभी ने बेसिकली ये जो मुद्दा है बैकवर्ड क्लासेस का, एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट में जो रिजर्वेशन था 27%, और यहाँ पर इस बात को इंश्योर किया गया कि बेसिकली इन्हें एटिकेट शेयर ऑफ पावर जो है वह मिले, सत्ता में बेसिकली इन्हें जो शक्ति है वह मिले, है ना। तो ये दो बातें हो गई कि एक जो सहमति है वह 2004 में जो लोकसभा के चुनाव थे उसके बाद से इस तरह की सहमति आम होने लगी थी कि इकोनॉमिक पॉलिसीज पर लगभग सभी गवर्नमेंट की सहमति थी, मतलब एक कंसेंसस का हो जाना, एक सभी जो है वह इस पर लगभग सहमत थे कि किसी ने अपोज किया तो सपोर्ट वाले भी थे, ठीक है। वैसे ही हमने देखा कि पॉलिटिकल एंड सोशल क्लेम जो था अदर बैकवर्ड क्लासेस का, रिजर्वेशन का, वो भी उसको माना गया, ठीक है। Third, acceptance the role of the state level party. अब देखो स्टेट क्षेत्रीय जो दल थे उनका आखिर किस तरीके से एक जो प्रभुत्व, एक जो भूमिका है वह बढ़ गई, क्योंकि ये जो दौर था वह कोलिशन गवर्नमेंट का था, गठबंधन की सरकार का था, तो जो क्षेत्रीय दल थे उनकी भी भूमिका हो जाती थी मुख्य सरकार केंद्र सेंट्रल गवर्नमेंट को बनाने में। तो यहाँ पर क्या है कि कोलिशन गवर्नमेंट में state level party in the governance of the country and distinction between state level and national level party is fast becoming less important, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एक है वह चल रहा था कि बेसिकली जो क्षेत्रीय पार्टी थी उनकी भूमिका पर जो स्वीकृति, एक जो एक्सेप्टेंस है वह बन चुकी थी। और फोर एंड लास्ट इसमें जगह दी गई कि बेसिकली अब जो है हम किसी आइडियोलॉजी के पीछे ना भागे, बल्कि हम जो काम है सरकार वह करे। तो इस समय तक एक ये आम विचारधारा, एक आम कंसेंसस लोगों का, पॉलिटिकल पार्टीज का, गवर्नमेंट का बन चुका था कि हम बेसिकली अब किसी आइडियोलॉजी, किसी विचारधारा की जगह हम क्या करेंगे, हम कार्य करने पर, मतलब जो वर्क किया जा रहा है, जो डेवलपमेंट का काम किया जा रहा है, हम उस पर जोर देंगे। तो यहाँ पर ये जो चार बातें हैं वह लिखी गई। So fourth, emphasis of pragmatic consideration rather than the ideological position and political alliance without ideological agreement. Coalition politics has shifted the focus of political party from ideological differences to power sharing arrangements. So यहाँ पर ये आपको याद रखना है कि किस तरीके से ये जो दौर था उसमें क्या सहमति थी, ठीक है। कम्युनलिज्म, सेकुलरिज्म, डेमोक्रेसी का क्या इशू था उसको देखना है। इस वक्त मंडल इम्प्लीमेंटेशन जो है, मंडल इश्यूज क्या चल रहे थे, political rise of other backward classes, है ना। थोड़ा सा आपको एक क्रम भी याद रखना है कि कौन सा, मतलब कौन से कौन से पीएम जो है वह कब आते हैं, ठीक है। एरा ऑफ कोalition ये कहा जाता है। और ये फोर यहाँ पर स्टार्टिंग में हमने देखे कि ये कुछ ऐसी घटनाएं थी जिन्होंने इस वक्त के 2 डिकेड्स की जो पॉलिटिक्स है उस पर एक इम्पैक्ट डाला। तो इस तरीके से आपका ये वाला जो एनसीईआरटी है politics in India since independence, ये कंप्लीट होता है। इसमें केवल इतना ही आपको पढ़ना है। अब अगर पॉलिटिक्स से क्वेश्चन आता है तो अभी रिसेंटली हम देखेंगे क्या चैलेंजेस और किस तरह के मुद्दे चल रहे हैं, या फिर किसी एक इशू से उठा के जो प्रश्न है वह पूछ लिया, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मान लो भी समान नागरिक संहिता जो है इसका मुद्दा चल रहा है, ठीक है। यूनिवर्सल, अगर हम सिविल कोड की बात करें कि क्या इसका ये क्या है, और अगर अभी नारी शक्ति वंदन एक्ट की हम बात करें, अधिनियम की बात करें, तो ये इस तरह के मुद्दे चल रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं।
तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है ना, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वाला जो क्लास 11 का एनसीईआरटी आपका नहीं हुआ था, अब आपका वो स्टार्ट होगा। तो बेसिकली आपको रीडिंग करना है, है ना, इस बुक को रीडिंग कीजिए, शॉर्ट नोट्स बनाइए, रिवीजन करते रहिए। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में जिसमें कि हम बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन की, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन वाई, कॉन्स्टिट्यूशन how, इन सबको हम समझेंगे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नेटवर्क की हम बात करेंगे। तो उसमें बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर जो भी इम्पोर्टेंट प्रोविज़न है, कॉन्स्टिट्यूशन क्यों ज़रूरी है हमारी सोसाइटी के लिए, है ना, उसमें फंडामेंटल राइट्स की कहाँ बात की गई है, डीपीएसपी की कहाँ बात की गई है, लेजिस्लेटिव को, जुडिशरी को, ठीक है, एग्जीक्यूटिव को एंड बाकी सभी को हम उसमें आसानी से समझेंगे। तो काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्लास में। कंटिन्यू क्लासेस को देखते रहिए और आपका जो फीडबैक है वो हमें कमेंट के माध्यम से ही मिलता है। अगर ऐसा लगता है कि नहीं अभी इस क्लास में रिवीजन की ज़रूरत है या फिर ये आपको जो भी लगता है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है हम क्लास 11 वाला जो हमारा रह गया था, एक मिस हो गया था, हम उसे स्टार्ट करेंगे एंड then उसके बाद class 12 का वर्ल्ड पॉलिटिक्स का बात करेंगे। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.